जय जय श्री राधे। मैं मनोज वैष्णव आज आपको लेके आया हूँ श्री राधा गोकुल नंद मंदिर में। बहुत ही अद्भुत यहाँ की महिमा है और इस मंदिर को यहाँ पर आने के लिए अगर आप ये देखेंगे तो ये है परिक्रमा मार्ग। ये आप देख रहे हैं ये परिक्रमा मार्ग है और ये परिक्रमा तभी लगती है तब एकादशी होती है या फिर कोई और उत्सव होता है। और अगर आप इधर की तरफ देखेंगे तो ये बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं, यहीं पर बिल्कुल कोने पर ही एक बहुत ही प्राचीन मंदिर है जो कि सप्त देवालय में आता है और ये मंदिर भी सप्त देवालय में आता है और वो मंदिर का नाम है राधा रमन जी। और बिल्कुल राधा रमन जी के पास में ये हैं गोकुलानंद जी। तो आज हम इन्हीं गोकुलानंद जी के आपको दर्शन कराते हैं। ये मंदिर का प्रवेश द्वार है। जैसे ही हमने मंदिर के अंदर प्रवेश किया तो यहाँ पर हमने देखा ये मंदिर का मुख्य गेट है, मुख्य द्वार है और यहाँ पर दो दो द्वार हैं क्योंकि यहाँ पर बंदरों के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर बंदर लोगों को इस तरीके से परेशान करते हैं कि उनको इंतजाम करना पड़ता है। तो अब हम आपको लेकर चलते हैं यहाँ मंदिर के अंदर की तरफ। ये देखिए आप कितना अद्भुत ये स्थान है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हरियाली यहाँ पर रहती है और अनेकों अनेक भक्त यहाँ पर आते हैं और का बहुत लोगों को तो यहाँ के बारे में पता भी नहीं है कि ये मंदिर सप्त देवालय में आता है। और यहाँ की जो अद्भुत महिमा है उसके बारे में यहाँ के जो महंत हैं उनसे हम आपको अवगत कराएंगे। उससे पहले यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं ये है समाधि स्थल। ये देखिए बहुत ही अद्भुत ये समाधि स्थल है और यहाँ पर पाद गोस गोकुलनाथ गोस्वामी, पाद नरोत्तम दास ठाकुर और श्री पाद गंगा नारायण चक्रवर्ती और श्री पाद विश्वनाथ चक्रवर्ती, ये विश्वनाथ चक्रवर्ती जी ने ही इस मंदिर का निर्माण कराया था। अब हम आपको लेकर चलते हैं इस मंदिर में अंदर की तरफ। ये देखें यहाँ पर भी काफी ज्यादा यहाँ हरियाली है और बहुत ही अद्भुत ये स्थान है। इस vrindavan में यहाँ पर बहुत शांति वाला ये स्थान है। बहुत ही अद्भुत यहाँ पर ये समाधियां बनी हुई हैं। ये देखिए आप यहाँ पर ये आप समाधि देखिए, ये देखें आप, ये श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी की ही समाधि है। आपको हम बिल्कुल पास से दिखाते हैं, ये देखिए आप। और उसके बाद में यहाँ पर श्री नरोत्तम दास ठाकुर जी की यहाँ पर समाधि है। ये देखें, ये देखिए, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो। ये आप उनके चरणों के दर्शन करें, नरोत्तम दास जी के चरण। ये देखें यहाँ पर भी एक और समाधि बनी हुई है। अब ये अनेकों समाधि स्थल यहाँ पर बने हुए हैं। और ये देखें आप, बहुत ही अद्भुत ये यहाँ पर दर्शन है। अब हम आपको अंदर की तरफ लेकर चलेंगे और मंदिर के दर्शन आपको कराएंगे। अभी मंदिर खुलने में थोड़ा समय है, लगभग 9 बजे यहाँ के दर्शन खुलेंगे और फिर हम आपको वहाँ के अद्भुत दर्शन भी कराएंगे। ये देखें आप, ये बहुत ही प्राचीन और सप्त देवालयों का बहुत ही प्रसिद्ध ये मंदिर है, लेकिन यहाँ पर भक्त लोग आ नहीं पाते हैं, यहाँ वो उनकी कृपा ले नहीं पाते हैं। ये देखें आप, यहाँ पर श्री भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी के कृपा पात्र सपना रामेश्वर, ये देखें आप, इनके भी हम आपको दर्शन कराते हैं। ये देखिए अद्भुत दर्शन आप यहाँ पर इनके कर रहे हैं। ये देखें, यही श्री लोकनाथ गोस्वामी हैं, उनके ये अद्भुत दर्शन है यहाँ पर। और अब हम आपको लेके चलते हैं मंदिर प्रांगण की तरफ। ये समाधि स्थल है और समाधि स्थल से थोड़ा सा ही बिल्कुल ठीक सामने अगर हम जाएंगे तो मंदिर के प्रांगण में पहुंच जाएंगे। ये मंदिर भी काफ़ी बड़े स्थान में फैला हुआ है। अब हम आपको लेके चलते हैं मंदिर की तरफ। जैसे ही ये समाधि स्थल है, इससे हम बाहर निकल के आते हैं तो इसके बिल्कुल ठीक सामने ही मंदिर में जाने के लिए प्रवेश का द्वार है। और यहाँ पर भी देख रहे हैं आप कितनी अद्भुत यहाँ पर हरियाली है। ये देखें, यही मंदिर का मुख्य मार्ग है जाने के लिए। जैसे ही आप बाहर से आएंगे तो ये बाहर वाला मुख्य द्वार है और इस मुख्य द्वार से यहाँ पर आप सीधे अंदर की तरफ चले जाएंगे। तो अब हम आपको लेकर चलते हैं, मंदिर के दर्शन कराते हैं। ये देखें आप कितना बड़ा यहाँ पर मंदिर का प्रांगण है। ये देखिए बहुत ही अद्भुत और ये बहुत प्राचीन है, अति प्राचीन ये मंदिर है। ये आप देख रहे हैं यहाँ की जो बनावट है वो बहुत ही अद्भुत है और बहुत ही प्राचीन है। और आज हम आपको यहाँ के बहुत ही दिव्य दर्शन कराएंगे। ये देखें आप, ये मंदिर का बहुत बड़ा प्रांगण है, मंदिर प्रांगण। ये देखें आप, ये बहुत ही प्राचीन और अद्भुत स्थान है। यहाँ पर अगर देखेंगे तो और भी काफ़ी बड़ा यहाँ पर अंदर की तरफ भी और एक और प्रांगण बना हुआ है। यहाँ पर अनेकों अनेक भक्त आ सकते हैं और यहीं पर अभी कुछ ही क्षणों में दर्शन खुलने वाले हैं, उनके हम आपको अद्भुत दर्शन अब कराते हैं। जैसे ही जैसे ही ये आप देख रहे हैं, ये मंदिर का मुख्य प्रांगण है और इसी के नीचे ये देखें आप, यहाँ पर ये जो स्थान है ये परिक्रमा लगाने के लिए बहुत ही अद्भुत यहाँ पर सीढ़ियाँ बनी हुई हैं और ये एक गुफानुमा स्थान है। इसी में होकर परिक्रमा लगाते हैं। अब हम आपको यहाँ की बहुत ही अद्भुत परिक्रमा कराते हैं। यहाँ पर काफ़ी अंधेरा था, यहाँ के जो मुख्य पुजारी थी उन्होंने लाइट जलाई कि हम परिक्रमा आपको संपूर्ण रूप से करा सकें। ये देखें कितनी ये अद्भुत अब ये देखें आप, ये अगर आप देख रहे होंगे तो ये मंदिर के नीचे होके ये स्थान बनाया हुआ है, क्योंकि मंदिर के ऊपर इतना वो नहीं था। और ये देखें आप कितना ये प्राचीन और अद्भुत ये स्थान है। ये देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये देखें, ये अब यहाँ से निकलने के लिए मार्ग है। अब हम यहाँ से निकलकर ऊपर की तरफ पहुँचते हैं और फिर आपको यहाँ के अद्भुत महिमा से अवगत कराते हैं। यहाँ पर गोकुलानंद महाराज जी के अद्भुत आरती आप यहाँ पर देख रहे हैं।
यहाँ जैसे ही हम मंदिर में आए, यहाँ के हमने आपको बहुत ही अद्भुत दर्शन कराए। अब यहाँ की जो माँ जी हैं, जहाँ पर जो सेवा करती हैं, वो कैमरे के सामने तो नहीं आना चाहती हैं, लेकिन इनके बारे में सब कुछ और विस्तार पूर्वक आपको अवगत कराते हैं और माँ जी से यहाँ पर जानकारी लेते हैं। राधे राधे।
ठीक है, राधे राधे। ये बड़ी बेला राधा krishna है ना, विजय गोविंद, बड़ी बेला विजय गोविंद, वो बलदेव विद्याभूषण का सेवित विग्रह।
जी। अच्छा। हाँ, हाँ।
उनका पास में डान साइड में radha विनोद, हाँ, लोकनाथ गोस्वामी का सेवित विग्रह।
जी।
और उनका पास में radha बिन का बगल में महाप्रभु नरोत्तम ठाकुर का सेवित विग्रह।
अच्छा।
सामने जो छोटो वाला है ना, ये radha gokulananda, ये विश्वनाथ चक्रवर्ती का सेवित विग्रह।
हाँ, हाँ।
उनका बाछाट में रघुनाथ दास को महाप्रभु दिया, महाप्रभु का हस्त चिन्ह।
हाँ। अच्छा।
यही सात ना पांच गोस्वामी का ठाकुर जी सेवा हो रही है।
हाँ।
ठाकुर जी जैसे इच्छा ठाकुर जी करा रही है।
जी।
हम लोग इसका कृपा से, आप लोग कृपा से हम लोग यहाँ रह रही है, जैसे ठाकुर जी को इच्छा है ऐसे बस।
हम्म।
राधे राधे।
राधे राधे बेटा राधे।
ये
बलदेव विद्याभूषणेর सेवित विग्रह।
अच्छा, ये जो दोनों हाथों में मुरली लगी हुई है, ये वाले इधर वाले कौन से जो radha जी के सामने बगल में है ये वाले?
हाँ। ए हाँ ए एदार वाला बड़ी वाला बड़ी वाला विजय गोविंद बलदेव विद्याभूषणের सेवित विग्रह।
हाँ हाँ। अच्छा, ये विजय गोविंद जी हैं।
हाँ हाँ और इधर लोकनाथ गोस्वामी radha विनोद।
और इधर वाले जो हैं ये? अच्छा अच्छा, ये radha विनोद जी हैं। और जो बीच में है ये कौन है?
हाँ radha विनोद जी। এই सामने राधा krishna तो राधा राधा विनोद विजय गोविंद महाप्रभु।
ये बिल्कुल सामने बीच में बैठे। अच्छा, radha krishna जी हैं। हाँ
सामने छोटोवाला হল गोकुलानंद विश्वनाथ चक्रवर्ती का सेवित विग्रह। उनका छाट में महाप्रभु हस्त चिन्ह।
जी।
हाँ ये जी जी बस और हम लोग ना जाने ठाकुर जी को कृपा।
तो जैसा कि आपने यहाँ पर बहुत ही अद्भुत महिमा यहाँ की जो महंत थी उन्होंने हमें बताई, लेकिन वो कैमरे के सामने नहीं आना चाहती थी। हमने आपको यहाँ के संपूर्ण दर्शन कराए और ये जो मंदिर है वो इतना शक्तिशाली मंदिर है, यहाँ पर अनेकों भक्त आते हैं, उनकी हर प्रकार की मनोकामना पूर्ण होती है। आप भी जब भी vrindavan आए तो ये राधा रमन जी के मंदिर के बिल्कुल बराबर में है और ये बहुत ही प्राचीन मंदिर है। लोगों को यहाँ के बारे में जानकारी नहीं है, जिसकी वजह से लोग यहाँ पर आ नहीं पाते हैं, ऐसे प्राचीन स्थानों को देख नहीं पाते हैं। तो मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाएं और उनको भी यहाँ के दर्शनों के लाभ दें और वो भी दर्शन कर सकें, ऐसी हम आपसे कामना करते हैं। आपने ये हमारा वीडियो अंत तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार पुनः हम आपको यहाँ गोकुलानंद जी के बिल्कुल पास से दर्शन कराते हैं। ये देखें, ये कितने अद्भुत दर्शन हैं। और इसी के साथ में राधे राधे, बांके बिहारी लाल की जय।